धाकड़ खबर के न्यूज रूम से मैं आपके साथ हूँ अक्रम रहिस खान धाकड़ खबर बेखोफ जुबां बेबाग अन्दार धाकड़ खबर के न्यूज रूम से मैं आपके साथ हूँ अक्रम रहिस खान यू तो यूपी के जंगल राज पर धाकड़ खबर अलग से ए इस खबर में भी हम ऐसी ही एक पहलू पर बात करेंगे ऐसी ही एक वारदात पर बात करेंगे जो दिखाएगी जो बताएगी जो आपको एहसास होगा जिसे देखके कि वहाँ पर किस तरीकी का जंगल राज चल रहा है जिला इस्तर पर जो डिस्टिक सेंटर बना होता है जिसे के अंदर सेंटर पर जिला सभागार होता है, जिसमें तमामulin होती हैं, जेले कि तमाम अधिकारी मुर्ण कर रहे हैं, एकší मिटिंग चल रही है साब, शान ऑर मिटिंग के दोरान भारतिय जनता पार्टी का एक विधायक D.I.O.S यानि के जिला विध्याले निरिक शक पर तूट पड़ता है उसको पीट देता है उसको धुन डालता है पहले विधायक पीटता है फिर विधायक के गुर्गे उस अधिकारी पर तूट पड़ते हैं डियम मौजूद है मिटिंग के अंदर और तब ये वारदात को अंजाम दिया जा रहा है और उस अधिकारी को बचाने वाला कोई नहीं आ पाता है पहले आप वो तस्वीरे देख लिए फिर आगे कुछ और पहलों पर बात करेंगे अब आपके स्थेहन में पहला सवाल पैदा हो रहा होगा कि ये अधिकारी साफ कोन है और कियो इनको पिटा जा रहा है तो पहले बताते हैं कि ये अधिकारी कोन हैं यह अधिकारी हैं बलिया के जिला विद्या लेडी रिक्षक एंडी पांडे इनका नाम है और इनके अंडर में हाई स्कूल और इंटरमेडियर्ट की पूरी सिक्षा परणाली आती है यानि के हाई स्कूल और इंटरमेडियर्ट की जितने स्कूल हैं वहां की पूरी शिक्षा प्रणाली की उचित व्यवस्था करना इनकी जिम्मेदारी में आता है जिले के सबसे बड़े अधिकारी यह हुए इनसे नीचे एक होता है बेशिक शिक्षा अधिकारी जो पहली क्लास वे आठवी क्लास तक का सिस्टम पूरा देखता है पूरी प्रणाली देखता है और ये नवी क्लास से बारेवी क्लास तक की पूरी सिक्षा प्रणाली को देखता है अब सवाल ये पैदा होता है कि ये पिटे क्यूं है तो ये बताने से पहले आप ये जान लीज के अंदर ब्राह्मानों का वास्तित नहीं है उनके साथ बड़ा उत्पिड़न हो रहा है तब ही इस विधायक ने इनके साथ इस तरीकी की वारदात की अगर इनका नाम एंडी सिंग होता तो इनके साथ ऐसी वारदात को अंजाम नहीं दिया जाता आगे चलते हैं अब जान लेते हैं कि विधायकों हैं जो अधिकारी को पीट रहा है तो इस विधायक के बारे में जान लीजिए बलिया जिले की बैरिया सीट से विधायक हैं सुरेंद्रि सिंग भारती जनता पार्टी के विधायक हैं जाती से राजपूते यानिके ठाकूर हैं और सीदे निए उनके बिरादर भाई हैं यानि उन्हें परदेस में कोई कुछ नहीं कह सकता है वो किसी वे अधिकारी को पीट लें किसी वे अधिकारी के साथ कुछ भी कर लें मैं बताऊंगा आगे उन्होंने किस किस के साथ क्या क्या किया है और उनके परिवार के लोगों ने क्या क् है क्योंकि इस वखत यूपी में टी कंपणी सरकार चला रही है टी फोट ठाकूर लेकिन भूपू मेडिया है अब दिखा नहीं सकता अखलेश यादा पिछड़े की जब सरकार होगी तब चीक चीक के दिखा सकता है कि देखो वाई और हम यादा और मुस्लिमों का क्या हाल च सकता है चलते हैं अगले पहलों की तरफ अब आपके जहन में अगला सवाल आ रहा होगा कि विधायक के बारे में बता दिया अधिकारी के बारे में बता दिया घटना के बारे में बता दिया तो यह भी तो बताईए घटना क्यों होई और इसके बारे में सब लोग क्या कहते हैं आपस में तो पहले आपके सामने विधायक सुरंदर सभास का बयान रख देते हैं उनका कहना है कि अधिकारी ब्रस्त हैं और पैसे लेकर रिष्वत लेकर यह टीचरMrs की पोस्टिंग करते हैं और अधिकारी का क्या बयान है वो भी देख लीजिए अधिकारी का बयान है कि विधायक दबाव डाल रहे हैं उन पर मन चाही जगा पर कुछ टीचरों की पोस्टिंग करवाने के लिए और वो नहीं कर रहे हैं उसी के चलते अधिक विधायक उनसे नाराज हैं अब अगला पहलू देख लिजे अगला पहलू आपके सामने जो काम मेंन का रहों हैं जाइक और यह उस लेख पाल की धुनाई कर देते हैं पूरी तैसिल के एंदर स्ट्राइक कर देते हैं तमाम जतने अधिक क्रमчारी वो लेकिन खूबधरना परदशन करते हैं और बतिजे की कहिलाफ कोई नहीं हो पाथी योगी सरकार में आखिर होगी भी कैसे ये भी गोर करने वाली बात है अगला पहलू देख लीजे यहां हम बात करेंगे कि सुरेंदर सिंग विधायक के जो विवादित बोल हैं उनके बारे में बात कर लेते हैं तो सबसे पहले इनका विवादित बोल आपके सामने रख देते हैं जब उन नाओ बलतकार कार मामला आया और बीजेपी के विधाय कुल्दीप सिंग सेंगर जो जाती से ठाकूर है उनका नाम उसमें और इन्होंने मीडिया में एक बयान दिया कहा कि साहब को शादुशिदा लड़कियों का भी शादी शुदा महिलाओं का भी बलतकार करता है जबकि वो लड़की नाबा कमले में कहीं न कहीं योगी का हाथ तो उसके उपर नहीं है ऐसे विदाय के ओपर ृव किया और बिल्कुल है जो मैरे बलाप नहीं मेरे नाजिए और और ऑर और हरजन उत्पिरन लबता है कि पूरा समाज ही उत्पुलित हो जाए अब भादे तीन बच्चे की मां के साथ कोई रैप करता है आप लोगग भी बात करते हैंRR दूसरा इनका वीवादीद बेयां देख लीजिए बलिया के जिला परसार्शन पर भरष्च चारकारब लगा चुके और कहा चुके हैं कि इतना ब्रस्टा चार तो सपा सरकार के जमाने में भी नहीं था जितना योगी सरकार के जमाने में हो गया है अधिकारी ब्रस्ट हो गया है दुगनी रिश्वत लेने लगे हैं एक बैया निमका ये भी है कि देश में कहीं पर भी कोई मस्जिद नहीं होनी चाहिए इसकलब बहुत सारे और बायान है बड़ी लंबी फैरिस्त है अगला और आखरी पहलू जो है वो देखना और समझना आपके लिए दिल्चस्प है योगी के सत्ता में आने के बाद से खूब पिट रहे हैं यूपी के अधिकारी और क्रमचारी 19 मार्च 2017 को योगी ने सत्ता संबाली एक महिना नहीं बिता था कि 18 अप्रेल 2017 को सारनपूर में हमें देखने को मिला कि बीजेपी का सांसद रागव लखन पाल सिंग वहां के SSP लवकुमर के घर में जागुसा तोड़ फोड की अपने समर्थकों के साथ और SSP के बच्चों को भैस के पीछे छिपकर अपनी जान बचानी पड़ी दूसरा मामला देख लीजे मोटे मामले बता रहा हूं जबके धरजनों ऐसे मामले हैं एक दिसंबर 2017 को जिस वकत नगर पाली का नगर पंचायत नगर परिशाद और नगर निगम के चुनावी नतीजे आ रहे हैं उस द भीकारी भी नहीं ले पाएगा जो पिटा अब इनके आतो और उससे आगे देख लीजिए अलिगड में हिंदू संगटनों से जुड़े हुए ठीक है जो गुंडे हैं वो सरे आम सडक पर घिरा कर एक थानेदार को पीट रहे हैं और वहां पुलिस वाले अपने थानेदार को बचा भी नहीं पा रहे हैं आप तस्वीरों में देख सके हैं मैंने जैसे कहा कि दरजनों ऐसी वारदाते हैं और ये तभी से होनी शुरू हुए हैं जब से योगी ने सत्ता समा लिये लेकिन भूपू मीडिया सपा की गुंड़ई पर बोल सकता है लालो परसाद में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं खबर को लाइक कर सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं जादा से जादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं ऐसे ही फिर किसी सो लगते हुए है उलस्ते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने होंगा हाजिर फिलाल अभी मुझे दे इजाज़द